हेलो दोस्तों, आज हम पढ़ेंगे upsssc pet exam के इस महामैराथन क्लास में samanyjagrukta के महत्वपूर्ण प्रश्नों को पार्ट वन में। इस पार्ट वन में हम पढ़ेंगे bharat ke padosi desh, rajdhani एवं मुद्रा के बारे में। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा। और मैं आपको कई बार बता चुका हूँ, महामैराथन क्लास तब तक जारी रहेगी जब तक आपका pet exam हो नहीं जाता। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। फिर से कहूँगा, सब्सक्राइब जरूर करिएगा और वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा, क्योंकि बहुत ही इम्पोर्टेंट प्रश्न होंगे यहाँ से और बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्नों के साथ बाद में हम प्रैक्टिस सेट भी शुरू करने वाले हैं बहुत जल्द। तो चलिए शुरुआत करते हैं। हम सबसे पहले देखेंगे bharat ke padosi desh और rajdhani और मुद्रा के बारे में। तो यहाँ पर भारत की जब हम भारत के पड़ोसी देशों को देखेंगे तो चीन, पाकिस्तान, श्रीलंका, मालदीव, म्यांमार, भूटान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान, ये हो जाएंगे भारत के पड़ोसी देश। अब हम इसमें देख लेते हैं इन सभी देशों की मुद्रा और राजधानी देखेंगे सबसे पहले। तो यहाँ पर हम शुरुआत करेंगे नेपाल से। तो अगर हम नेपाल की बात करें तो नेपाल की राजधानी क्या हो जाएगी? तो यहाँ पर नेपाल की राजधानी हो जाएगी, नेपाल की राजधानी हो जाएगी काठमांडू और मुद्रा जो है ये हो जाएगी रुपया। उसके बाद अगर हम चीन की बात करें तो चीन की राजधानी हो जाएगी बीजिंग और मुद्रा है युआन। आप इनको याद रखेंगे और अन्य परीक्षाओं में पेट के अलावा भी जो भी एग्जाम होंगे वहाँ पर भी राजधानी और मुद्रा से संबंधित प्रश्न बन सकते हैं। तो इस वीडियो को आप ध्यान से ज़रूर देखिएगा, आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। उसके बाद हम देखेंगे पाकिस्तान को, तो पाकिस्तान की राजधानी हो जाएगी इस्लामाबाद और मुद्रा क्या हो जाएगी? रुपया। उसके बाद हम अगर आगे देखें तो श्रीलंका, श्रीलंका की राजधानी क्या हो जाएगी? श्रीलंका की राजधानी होगी कोलंबो और इसकी जो मुद्रा है ये होगी रुपया। उसके बाद मालदीव की अगर हम बात करें तो मालदीव की राजधानी होगी माले और मुद्रा है जो होगी मालदीव रुपया। और म्यांमार की अगर हम बात करें तो पिनमामा, पिनमाना और मुद्रा क्या हो जाएगी? क्यात। आगे अगर हम देखें तो भूटान, भूटान की अगर हम बात करें राजधानी की तो राजधानी हो जाएगी थिम्पू और मुद्रा गुलटुम। मैं आपको एक बात और बता दूं, अगर आपको ये प्रश्न कठिन लग रहे हों या कोई चीज़ समझ में ना आए तो वीडियो को दो बार देख लीजिएगा, निश्चित तौर पर आपकी समझ में आ जाएगा। और अगर आप चाहें, और मुझे लगता है अगर आप दो बार वीडियो देखेंगे तो जो प्रश्न आप भूलने की शंका होगी जिन प्रश्नों को, वो भी आपको आसानी से याद हो जाएंगे। तो मुझे लगता है आप दो बार देख लीजिएगा पूरा वीडियो, तो ये सारे प्रश्न आपको आसानी से याद हो जाएंगे। जो राजधानियाँ मैं बता रहा हूँ, जो देश बता रहा हूँ और उनकी जो मुद्रा है, ये सारी चीज़ें आपको आसानी से याद हो जाएंगी।
हो सकता है पहली बार में जो चीज़ें समझ में नहीं आती हैं तो उसको दोबारा में आप आसानी से याद कर सकते हैं। हम आगे देखेंगे बांग्लादेश की अगर हम बात करें, राजधानी हो जाएगी ढाका और मुद्रा हो जाएगी टका। इसको मैं अगर बहुविकल्पीय प्रारूप में बनाता तो ये बहुत ज़्यादा लंबा वीडियो बनता है, इसीलिए मैं इसको आपको शॉर्ट टाइम में बताने का प्रयास कर रहा हूँ। आगे देखते हैं अफगानिस्तान, तो राजधानी हो जाएगी काबुल और मुद्रा हो जाएगी अफगानी। भूटान की राजधानी थिम्पू, मुद्रा हो जाएगी गुलटुम और बांग्लादेश की राजधानी ढाका, मुका मुद्रा जो हो जाएगी टका बांग्लादेश की, और अफगानिस्तान की राजधानी होगी काबुल और मुद्रा होगी अफगानी। आगे हम देखेंगे अल्जीरिया। अल्जीरिया की जो राजधानी है अल्जीरिया से और मुद्रा जो है दिनार है। अल्जीरिया की राजधानी अल्जीरिया और मुद्रा जो है दिनार। आगे देखेंगे इंडोनेशिया। इंडोनेशिया की अगर हम बात करें तो इंडोनेशिया की राजधानी हो जाएगी जकार्ता और जो नई राजधानी है नुसंतारा और मुद्रा क्या है रुपया। हो सकता है राजधानी जकार्ता भी ऑप्शन में दे दिया जाए और नुसंतारा अगर कोई एक ऑप्शन में दिया जाता है तो आप उसे टिक करेंगे। अगर दोनों ऑप्शन में दी जाती है तो संभावना यही है कि एक ही ऑप्शन में दिया जाएगा। अगर दोनों ऑप्शन में दी जाएगी तो नई राजधानी के बारे में पूछा जाएगा, तब आप नुसंतारा को टिक करेंगे। लेकिन अगर सिर्फ राजधानी पूछी जाती है तो आप जकार्ता को तय करेंगे, टिक करेंगे, अगर नुसंतारा ऑप्शन में नहीं है तो। इस चीज़ को आप समझ लीजिएगा। यानी जकार्ता अगर ऑप्शन में है तो आप जकार्ता को टिक करेंगे, लेकिन उसमें नई राजधानी नहीं पूछा जाएगा। अगर नई राजधानी पूछा जाए तो नुसंतारा आप टिक करेंगे। दोनों ही विकल्प एक साथ नहीं दिए जाएंगे। आगे देखेंगे उसकी इंडोनेशिया की जो मुद्रा है ये रुपया हो जाएगी। उसके बाद हम इजराइल की अगर बात करें तो इजराइल की राजधानी हो जाएगी जेरूसलम और मुद्रा है जो है इजरा इजरायली नई सेकेल, ये जो है इजराइल की मुद्रा है। उसके बाद हम अगर आगे बात करें तो इराक, इराक की राजधानी जो है यह है बगदाद और मुद्रा जो है इराकी दिनार। उसके बाद ईरान की हम अगर बात करें तो इराक और ईरान, इसमें आप कंफ्यूज मत होइएगा। यहाँ पर आप देख लीजिएगा ईरान और इराक। पहले हम इराक की राजधानी बात करें तो राजधानी है बगदाद इराक की, मुद्रा इराकी दिनार। उसके बाद ईरान की अगर हम बात करें तो राजधानी है तेहरान, मुद्रा रियाल और जो नई जो नई मुद्रा है तोमान। आगे हम देखेंगे उज्बेकिस्तान, राजधानी है ताशकंद, मुद्रा है उज्बेकिस्तानी सोम। आगे देख लेते हैं कुवैत। कुवैत की राजधानी है कुवैत शहर और मुद्रा है कुवैती दिनार। जापान की बात करें तो राजधानी टोक्यो है और मुद्रा है येन। और जिम्बाब्वे की राजधानी क्या है तो राजधानी हो जाएगी हरारे, मुद्रा है जो है डॉलर। उसके बाद अगर हम आगे देखें तो यहाँ पर देश हो जाएगा जॉर्डन। जॉर्डन की राजधानी है अम्मान और मुद्रा है जॉर्डन दिनार। और ताइवान की राजधानी है ताइपे और मुद्रा है डॉलर ताइवान की। उसके बाद तुर्की की अगर हम बात करें तो अंकारा, मुद्रा है लीरा। और थाईलैंड की हम अगर बात करें तो राजधानी हो जाएगी बैंकॉक और थाई बेहोत बेहत थाई बेहत जो है यहाँ की मुद्रा होगी थाईलैंड की, राजधानी थाईलैंड की होगी बैंकॉक। और आगे हम अगर देखें दक्षिण अफ्रीका की राजधानी हो जाएगी प्रिटोरिया और मुद्रा जो है रैंड हो जाएगी दक्षिण अफ्रीका की। साउथ अफ्रीका की राजधानी क्या हो जाएगी? कैपिटल होगी प्रिटोरिया और मुद्रा जो है ये रैंड हो जाएगी। दक्षिण कोरिया की अगर हम बात करें तो राजधानी होगी सियोल और वान जो है मुद्रा होगी दक्षिण कोरिया की। उसके बाद नाइजीरिया की अगर हम बात करें तो राजधानी होगी लागोस और मुद्रा जो है नैरा। उसकी अगर हम बात करें, उसके बाद हम अगर आगे देखें तो यहाँ पर मैं आपसे फिर कहना चाहूँगा, इन सभी प्रश्नों को आप दो बार देख लीजिएगा और स्क्रीनशॉट लेते रहिएगा, जो भी आपको इम्पोर्टेंट लगे, यानी जो भी महत्वपूर्ण लगे उनका आप स्क्रीनशॉट रख सकते हैं। और मैं आप सभी को बता दूं कि मैंने, मुझे जो लगा कि सब महत्वपूर्ण जो जो चीज़ें हैं वही मैंने इस वीडियो में शामिल किए हैं। आगे हम देखेंगे फिलीपींस की राजधानी हो जाएगी मनीला और मुद्रा जो है पेसो है। उसके बाद बहरीन की राजधानी हो जाएगी मनामा और मुद्रा है बहरीन दिनार। और उसके बाद अगर हम बात करें तो राजधानी देश है मंगोलिया, मंगोलिया की राजधानी है उलान बटोर और मुद्रा जो है तुगरिक हो जाएगी। इसके बाद अगर हम आगे देख लेते हैं, यहाँ पर राजधानी हो जाएगी मलेशिया, देश हो जाएगा मलेशिया, राजधानी जो है कुआलालंपुर, कुआलालंपुर हो जाएगी और मुद्रा जो है ये डॉलर हो जाएगी मलेशिया की। उसके बाद मिस्र की राजधानी क्या होगी? काहिरा और मुद्रा है पाउंड। उसके बाद मोरक्को है, मोरक्को की राजधानी है रबात और मुद्रा है दहरम। उसके बाद हम अगर आगे देखें मॉरिशस, मॉरिशस की राजधानी हो जाएगी पोर्ट लुइस और मुद्रा है रुपया। उसके बाद वियतनाम, वियतनाम की राजधानी है हनोई, मुद्रा है डोंग। और सऊदी अरब की राजधानी है रियाद और मुद्रा है सऊदी रियाल। इसमें रियाद और रियाल यही कन्फ्यूजन हो जाता है कभी कभी, राजधानी और जब मुद्रा दोनों साथ में दी हुई होती है और विकल्प में पूछा जाता है राजधानी तो उसमें मुद्रा को टिक करके चले आते हैं। रियाद और रियाल, राजधानी है रियाल, रियाद और मुद्रा जो है रियाल, सऊदी रियाल। आगे हम देखेंगे यहाँ पर अगर हम देखें सिंगापुर की राजधानी हो जाएगी, सिंगापुर की राजधानी होगी सिंगापुर और मुद्रा सिंगापुर डॉलर। उसका सूडान की अगर हम बात करें तो सूडान की राजधानी खार्तूम और मुद्रा है पाउंड। उसके बाद हांगकांग की बात करें तो विक्टोरिया और मुद्रा है डॉलर। ये बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण जो राजधानियाँ थी, जो देश थे, उन्हीं को मैंने इस वीडियो में शामिल किया है। और इसके अलावा जो भी चीज़ें महत्वपूर्ण मुझे लगेंगी और मुझे लगा कि मुझे लग रहा है कि जो चीज़ें जो आ सकती हैं आपके pet exam में, उन सभी को प्रैक्टिस सेट में मैं शामिल कर लूँगा। तो प्रैक्टिस सेट देखना मत भूलिएगा। संभवतः दस दिन बाद, दस या ग्यारह दिन बाद आपके लिए प्रैक्टिस सेट देना शुरू हो जाएगा और pet exam तक आपके लिए इतने प्रैक्टिस हो जाएगी। वहाँ पर आप जाने के बाद जब आप एग्ज़ाम हॉल में बैठेंगे तो निश्चित तौर पर आपको पेपर आसान लगने लगेगा। तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा अगर अभी तक लाइक नहीं किया है तो, और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। और आपने अगर अभी तक अन्य वीडियो नहीं देखे हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, या फिर आप देख सकते हैं आपकी स्क्रीन पर काफ़ी सारे वीडियो आ चुके हैं। उसके बाद आप चैनल की प्लेलिस्ट में भी जाकर चेक कर सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में। इस वीडियो को शेयर करना या ना करना आपकी मर्ज़ी पर है। वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।